मुझे अभी आना मंजूर नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि मुझे क्यों बुलाया जा रहा है। मैं नहीं चाहती आपके और Mukhtar के दरमियान इस जंग का आलाकार बनूं।
उमरा बेटी, तुम्हारे अजीज शौहर ने सारे शहर को तहबाला किया हुआ है। उसने अपने घर को फितने की आमाजगाह बनाया हुआ है। वो अपने हाथों से अपने आप को और अपने साथियों को फना के रास्ते पर ले जाना चाहता है। उमरा बेटी, तुमने तो अपने शौहर को राम करने के आदाब अपनी माँ से खूब सीखे हैं। अपनी जनाना महारतों से काम क्यों नहीं ले रही हो ताकि उस सरकश मखलूक को ठंडा कर सको?
मैं Mukhtar की जिंदगी में इसलिए शामिल नहीं हुई हूँ कि मैं उसे कैदी बनाऊं। सरे तस्लीम खम करने वाला Mukhtar मेरा मनचाहा शौहर नहीं है बाबा।
यानी तुम Mukhtar के आखिरी इकदामात से मुआफिक हो?
मुझे अपने शौहर के फहमो शऊर पर यकीन है बाबा। यकीनन बगैर फायदे के वो इतना कुछ नहीं कर रहा।
कर रहा है बेटी, कर रहा है। रसूलुल्लाह की कसम, बेफायदा काम कर रहा है वो। उसने सैलाब के रास्ते में घर बना लिया है। मुस्लिम उसके घर का मेहमान बना है। इस बात की खबर अगर यजीद तक पहुंच जाए, जो कि यकीनन पहुंच गई होगी, तो उसको और उसके घर वालों को मार डालेगा।
तुम यहां क्यों आई हो?
उसी वजह से जिसकी खातिर तुम यहाँ हो।
उमरा तुम्हारी बीवी और मेरी बेटी है Mukhtar. शौहर की बात मानना उस पर फर्ज है और वालिदैन का हक अदा करना उसकी तकलीफ शरई है। तुम्हें कोई एतराज है?
ऐतराज नहीं, ऐतराज तो नहीं, मुझे ताज्जुब है क्योंकि उमरा आना नहीं चाहती थी।
मैंने इसे यहां हाजिर करवाया है, बिल्कुल तुम्हारी तरह।
फिर तो हमारा काम तमाम है उमरा। जलील होने के लिए हाजिर किए गए हैं या कुर्बानी के लिए?
Mukhtar, कुछ अक्ल की बात करो। तुम लोग हाजिर करवाए गए हो, मगर मैंने हाकिम कूफा की हैसियत से नहीं बुलवाया, बल्कि एक बूढ़े और खैरख्वाह बाप की हैसियत से, ताकि तुम लोग मेरी बात सुनो। कूफे के लोगों पर तकिया करना एक टूटी हुई दीवार पर तकिया करने के बराबर है। कूफे के लोग वही लोग हैं जिन्हें हजरत अली ने मर्द जैसे लोग कहा है। ये लोग आदमी जैसे हैं मगर आदमी नहीं हैं। इनकी बातों पर नाज ना करो, इनके वादों पर अपना दिल खुश मत करो, इन पर भरोसा मत करो। यजीद इतना सोना और तलवार और सिपाही रखता है कि फिरौन की तरह वो खुदाई का दावा भी कर सकता है। रब्बुल इज्जत हमें अपनी पनाह में रखे।
हुसैन भी सारी बातों से वाकिफ है। अगर उसे कूफियों पर एतमाद होता तो मुस्लिम को इन लोगों के लिए ना भेजता, बल्कि खुद आता।
मैं ना तो कूफियों की वफादारी पर खुश हूँ और ना यजीद की ताकत से डरता हूँ। मेरे लिए हुज्जत वही है जो हुसैन इब्ने अली फरमाते हैं, यजीद के हाथ बैत करना हराम है।
जी नहीं, तुम्हारे पास कोई नसीहत सुनने के लिए समझबूझ नहीं है Mukhtar. तुम दहर के उस पार, मैं इस पार। तुम अनकरीब सुनोगे कि मैं मस्जिद कूफा के मिंबर पर ऐलान कर दूंगा और तुम लोगों की हिमायत से अपना हाथ उठा लूंगा। आप लोगों के पिछले इकदाम ने यजीद को मुझसे बदगुमान कर दिया है। तुम अपनी आबरू की फिक्र कर रहे हो और मैं अपनी आबरू की। तुमने मुस्लिम इब्ने अकील की मेहमान नवाजी करके मुझे अपने साथ जंग पर आमादा कर दिया है। तो फिर तलवार पर हाथ रख लो ताकि मैं तुम्हें दिखा दूं कि सियासत ना माँ बाप को जानती है और ना बेटी और दामाद को।
मुझे नहीं मालूम था कि इस कदर तासुब दिखाएगा। एक अंसारी मुजाहिद से बईद है कि यजीद को बरहक समझे। यकीनन यजीद ने उसे डराया है।
मुझे एक डरपोक बाप के रिश्ते पर तंज मत करो Mukhtar.
यकीनन आप बहुत हसास हो गई हैं उमरा। आज के बाद से कोई बात नहीं करूंगा ताकि गलत फहमी ना हो।
क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि मुस्लिम किसी शिया मुफ्ती शेख के घर चले जाते? शिया मर्दों की कहत साली पड़ गई थी क्या जो तुम उसके मेजबान बन खड़े हुए?
अगर बानो हुक्म करें तो अभी जाऊं और मुस्लिम को घर से निकाल दूं। घर वाले जिम्मेदार हैं तो हिसाब मुझे नहीं देना पड़ेगा। रोज़ महशर भी तुम मौला अली को जवाब दे दो।
Mukhtar, तुम्हारी मुश्किल यह है कि तुम्हारा ससुर हाकिम कूफा है। तुम समझ रहे हो कि उमर साद जैसे लोग जो इस तख्त के लिए अपनी मक्कारी के साथ हर वक्त मौके की तलाश में रहते हैं, क्या वो लोग बेकार बैठे रहेंगे? तुम्हारी हाकिम कूफा से रिश्तेदारी का चर्चा शुरू कर देंगे। नौमान चला जाए और उम्र साद आ जाए, ये ठीक रहेगा, या नौमान रहे और शियों के साथ नरमी से काम ले, ये बेहतर है।
उमरा, कूफा में एक मसला यह है कि यहाँ कोई तदबीर करने वाला नहीं है, काम करने वाला सियासतदान नहीं है यहाँ। ये लोग इस कदर सादा लोग हैं कि सिर्फ आंसू बहाना और दुआ करना जानते हैं। मुस्लिम मेरे घर के अलावा कहीं भी जाते तो वो अमान में नहीं होते।
उम्मे साबित की क्या खबर है? सुना है कि उसका घर शियों का दारुल हुकूमत हो गया है।
उम्मे साबित भी इंसान है और गलती का इम्कान है। वो खूब जानती है कि Mukhtar किस गैब का मजनू है।
दरवाजे से कह रही हो ताकि दीवारें भी सुन लें।
उमरा दीवार नहीं है बानो, हम सफर Mukhtar हैं। ये अली से इश्क था जिसने Mukhtar को उमरा से जोड़ दिया।
अपना ख्याल रखना Mukhtar.
तुम किसके साथ आई उमरा?
ज़रबी के साथ।
जरबी के साथ? वो है कहाँ? मैंने उसे अब तक देखा नहीं।
उसने इजाजत मांगी कि अपने आका के घर का चक्कर लगा ले। साबित की बहुत याद आ रही थी, ये बहाना किया उसने। मेरे ख्याल से वो मुस्लिम को देखने गया है।
तुम नहीं चाहते कि तुम भी अपनी सौतन के घर हो?
मेरा बहुत दिल चाहता है Mukhtar, मगर मैं डरती हूँ कि इसकी खबर हाकिम कूफा तक पहुंच जाए और मामलात मजीद खराब हो जाएं। आज मुझे आग कर दिया है, कल मेरा हशर नशर कर देंगे।
आग कर दिया है?
तुमने नहीं सुना? उन्होंने तय कर लिया है कि मिंबर पर जाकर हमसे रिश्तेदारी का इनकार कर दें।
शर्मिंदा हूं उमरा, मुश्किल में आ गई हो तुम।
मेरी आंखें अंधी हो जाएं। मैंने मोर मांगा था, उसके साथ होने का जख्म सह रही हूँ।